टीवी शोज में नजर आने वाले एक्टर काफी हैंसम देखते हैं। उन्हें देखकर सभी लड़के यही सोचते हैं कि काश वो भी टीवी में नजर आने वाले एक्टर की तरह हैंसम देखें। पर आपको बता दें कि वो एक्टर शोज में हैंसम नजर आने के लिए काफी सा बेहत अच्छे अच्छे प्राड़क्ट को यूज करते हैं, जिनके चलते जब वो स्क्रीन पर आते हैं, तो लोग उनके हैंसम लुक को देखकर उनसे नजरे नहीं जुगा पाते हैं, लेकिन दोस्तों, यूँ तो आप सभी ने टीवी शोज में कई अभिनेताओं को मेकप के साथ बेहत हांसम लुक में देखा होगा, मगर क्या आपने कभी ये सोचा है, कि अभिनेता बिना मेकप के कैसे दिखते हैं, क्या बिना मेकप के भी ये इतने हांसम और स्मार्ट लगते हैं, या फिर कुछ अलग, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, तो चल स्मार्ट नजर आते हैं, उनके चेहरे पर ना तो कोई दाग धबे नजर आते हैं, ना ही डाक सर्कल्स, मगर आपको बता दें कि स्क्रीन पर हैंसम डेशिंग नजर आने वाले नील भड विदाउट मेकप भी अच्छे लगते हैं, पर बिना मेकप, स्क्रीन पर उनका चेहर नजर नजर आने वाले अभिनेता मौसिन खान के बारे में, तो मौसिन खान स्क्रीन पर काफी गोरे चिट्टे दिखाई देते हैं, लेकिन आपको बता दें कि मेकप के साथ हैंसम नजर आने वाले अभिनेता मौसिन खान रियल लाइफ में भी हैंसम है, जो बिना मेकप के बेहत अच्छे दिखाई देते हैं जो कि आप इन तस्वीरों में देख पा रहे होंगे कुंडली भाग सीरियल में अभिनेता धीरज बेहत अच्छे दिखाई देते हैं मगर आपको बता दें कि बिना मेकप के धीरज दूपर पर इतना फर्क नहीं पड़ता हाला कि जितना स्क्रीन पर मेकप के साथ इनका चेहरा ग्लो करता है और हेर स्टाइल से लेकर हर चीज परफेक्ट होता है वो विदाउट मेकप हमें देखने को नहीं मिलता जो कि आप इन तस्वीरों में खुद ही देख पा रहे होंगे तुझसे है राबता सीरियल में अभिनेता सहबान अजीम काफी हैंडसम फेर स्किन वाले अक्टर नजर आते हैं मगर आपको बता दे कि इनके इस चम्चमाते चेहरे के पीछे मेकप का बहुत बड़ा युगदान था आपको जानकर हैरानी होगी कि बिना मेकप के ये इतने गोरे नहीं दिखते बिल्कि इनका चेहरा सामला लगता है साथ ही इनके आखों के नीचे डार्क सर्कल्स दिखाई देता है जो कि आप इन तस्वीरों में खुद ही देख पा रहे होंगे इन दिनों स्टार प्लस के पॉपिलर शो अनुपमा में गौरफ खन्ना के आने से सीरियल में बहार सी आ चुकी है जो जितनी अपनी एक्टिंग से लोगों को इंप्रेस कर रहे है तो वही इनके हैंसम लुक को देख लोग इनके दीवाने हो गए है मगर स्क्रीन पर इतने हैंसम औंचामिंग दिखने वाले अभी नेता गौरफ खन्ना क्या बिना मेकप भी इतने अच्छे दिखाई देता है या फिर इनका अंदास कुछ अलग होता है बता दें बिना मेकप के भी ये अच्छे लगता है लेकिन थोड़ा बहुत इनके चेहरे में बतलाव देखने को मिलता है जहाँ स्क्रीन पर ये मेकप के साथ गोरे लगता है तो वही बिना मेकप इनका चेहरा थोड़ा सा डस्की लगता है जिसके बावजूद भी ये अच्छे दिखाई देता है तो दोस्तों इन पाच अभी नेताओं मेंसे कौन से आपके परफेक्ट अभी नेता है आप हमें कमेंट मेंस जरूर बताएं और ऐसे ही टीवी से जोड़ी मसालेदार खबरों के बारे में जानने के लिए चैनल को सब्स्राइब करना ना भूलें